रखने का पूरा प्रयास हो। और वैसे ही क्योंकि लोक निर्माण विभाग के तहत जहाँ पर भी हम प्रदेश में जाते हैं, बहुत सी समस्याएं हमारे कॉन्ट्रैक्टर्स को भी आ रही है, जो पीछे Crushers बंद थे उसकी वजह से, क्योंकि उसमें भी पीछे जब आपदा आई तो ये निर्णय सरकार ने लिया कि बहुत से crusher जो अवैध रूप से चल रहे थे, हालांकि पहले तो सारे crusher बंद किए गए निश्चित तौर से, क्योंकि उसमें कईयों में माइनिंग इलीगल हो रही थी, कईयों में लीगल हो रही थी, कईयों में नदियों के नदियों का खनन हो रहा था। तो इसलिए ये फैसला लिया गया कि ब्यास नदी को जो है वो पूरे तरीके से उसके ऊपर जितने भी crusher है वो बंद कर दिए जाएंगे। उसके बाद एक कमेटी का गठन किया गया। उन कमेटी ने सब माइनिंग साइट्स पे जाकर और जितने भी crushers हैं उन पे जाकर इंस्पेक्शन करी और उस पर अब सरकार ने आ, कुछ crushers को खोलने का निर्णय जो है वो लिया है। उस पर भी जो है कार्रवाई करने की बात मुख्यमंत्री जी ने करी है, चाहे वो डीजल crusher, डीजल के उस पर जो crusher चल रहे थे या जो बिना लीज के चल रहे थे या और जिस पे इस तरीके की अवैध माइनिंग हो रही थी, उसके ऊपर हमको सख्त कार्रवाई सरकार जो है वो करेगी। मगर उसके साथ साथ मैं ये भी आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हम Legal Mining को जो है आगे बढ़ाना चाहते हैं और उसमें जो crushers जिन्होंने सारी औपचारिकताएं पूरी करी है उनको हम फिर से जल्द खोलने के लिए वचनबद्ध हैं।